कई साल पहले जंगल के बीचों बीच एक तालाब हुआ करता था और उस तालाब में एक कछुआ रहता था। उस कछुए के दो दोस्त थे, लंबी चोंच और लंबी टांगों वाले सारस। जब भी कछुआ किसी मुसीबत में होता तो उसके दोस्त उसे बचाने पहुँच जाते। कछुआ थोड़ा नासमझ था, इसीलिए अक्सर बैठे बिठाए ही आफतें मोल ले लिया करता था। एक बार तो उसने ज़्यादा भूखा होने के कारण ज़िंदा मछली निगल ली। फिर क्या था, मछली ने तो उसके पेट में अफरा तफरी शुरू कर दी।
बचाओ मुझे, मेरा पेट फट जाएगा।
लेकिन कछुए के दोस्तों ने जैसे तैसे उस मछली से उसे छुटकारा दिलाया।
मित्र, हमने तुम्हारी जान बचा ली, लेकिन अब तुम्हें अपना बचपना छोड़कर समझदार बनना होगा, वरना मुसीबत में पड़ जाओगे। हम किसी दूसरे काम से जंगल जा रहे हैं, हमारे वापस आने तक कोई नासमझी मत करना।
दोनों सारस दूसरे जंगल चले गए और कछुआ अकेला पड़ गया। कछुए के दिन अपने दोस्तों के बिना बीतने लगे। फिर एक दिन कछुआ अपनी मस्ती में तालाब में गोते लगा रहा था और गोते लगाते लगाते पानी के छींटे पास ही सो रहे मगरमच्छ पर पड़ गए।
किसने मुझे जगाया?
सॉरी मगरमच्छ जी, गलती से हो गया, दोबारा नहीं होगा।
दोबारा करने का मौका भी नहीं दूँगा। <laughs> आज मैं बहुत भूखा हूँ और मेरी भूख तुझे खाकर ही मिटेगी। कछुआ डरकर अपने खोल में घुस गया। मगरमच्छ कछुए को खाने की कोशिश करने लगा, लेकिन जैसे ही कछुए को मुँह में रखा, मगरमच्छ के दांत टूट गए।
<laughs> मेरा खोल बहुत सख्त है, तुम मुझे नहीं खा सकते मगरमच्छ जी।
मगरमच्छ गुस्से में कछुए को एक हाथ मारता है और बेचारा कछुआ उल्टा हो गया। <laughs> अब तो तेरा पेट फाड़ कर तुझे खा जाऊँगा।
बचाओ बचाओ।
<laughs> यहाँ तुझे बचाने के लिए कोई नहीं आएगा। कछुआ मन ही मन सोचने लगा कि अगर उसके दोस्त यहाँ होते तो उसे बचा लेते। मगरमच्छ कछुए को पकड़ लेता है और वो कछुए को खाने ही वाला था कि एक सारस मगरमच्छ के पीछे पहुँच गया।
अरे मगरमच्छ, उसे बाद में खाना, पहले मुझसे तो निपट लो।
ये कहकर उसने अपनी चोंच से मगरमच्छ की पूंछ पर हमला कर दिया। मगरमच्छ अपनी पूंछ बचाने के लिए पूंछ को इधर उधर लहराने लगा, लेकिन सारस कहाँ छोड़ने वाला था। मगरमच्छ कछुए को छोड़कर सारस की तरफ़ पलटा। रुक, तुझे अभी सबक सिखाता हूँ। लेकिन जैसे ही मगरमच्छ सारस की तरफ़ पलटा, इतने में दूसरा सारस आया।
अरे मगरमच्छ जी, आपका शिकार तो यहाँ है, वहाँ कहाँ उलझे हो?
इतना कहकर वो कछुए को वहाँ से नौ दो ग्यारह हो गया और दूसरा सारस भी वहाँ से उड़ गया।
मगरमच्छ उन तीनों को अपनी पहुँच से दूर जाते हुए देख अपना सिर धुनता रह गया।
देखा तुमने, आज तुम्हारी नासमझी की वजह से तुम्हारी जान जा सकती थी।
हाँ मित्र, तुम दोनों सही वक्त पर वहाँ पहुँच गए। धन्यवाद। अब आगे से मैं कोई नासमझी नहीं करूँगा।
अब तीनों दोस्त मिलकर उस मगरमच्छ की पहुँच से बहुत दूर दूसरे तालाब में रहने लगते हैं और कछुआ भी अब पहले से ज़्यादा समझदार हो गया। तो बच्चों, हमें ना समझी छोड़कर अपनी बुद्धि और विवेक से काम लेना चाहिए।
हाय बच्चों, आज मैं तुम्हें दो मेंढकों की कहानी बताने जा रही हूँ। चलिए शुरू करते हैं। गर्मी का मौसम है। बाहर बहुत गर्मी है। सभी जानवर बहुत प्यासे हैं। गर्मी के कारण सभी झील और तालाब सूख रहे हैं। पास में बिल्कुल भी पानी नहीं है। दो मेंढक हैं जो एक ही झील में रह रहे हैं। एक बड़ा मेंढक है और एक छोटा मेंढक है। गर्मियों के कारण वो झील सूख गई है। वो दोनों मेंढक बहुत चिंतित हो गए। छोटे मेंढक ने बड़े मेंढक को कहा,
हमारी झील सूख रही है। हमारे पास रहने के लिए अब पानी नहीं है। अब हमें क्या करना चाहिए?
तब बड़े मेंढक ने जवाब दिया,
अगर हम यहाँ रहेंगे तो हम मर जाएँगे। हमें पानी की तलाश करनी चाहिए।
फिर दोनों मेंढकों ने पानी की तलाश शुरू कर दी। दो दिन ढूँढने के बाद उन्हें एक तालाब दिखा। वो दोनों मेंढक तालाब के पास गए। वो तालाब पानी से भरा हुआ था। छोटा मेंढक खुश होकर तालाब में कूद गया, पानी पिया और तैरता रहा। तब छोटे मेंढक ने बड़े मेंढक से पूछा,
इस तालाब में बहुत पानी है। अब हम यहाँ रह सकते हैं।
तब बड़े मेंढक ने उत्तर दिया,
हम यहाँ नहीं रह सकते हैं। याद रखें कि ये गर्मी का मौसम है। तालाब का पानी सूख भी सकता है। अगर पानी नीचे चला जाता है तो हम तालाब में नहीं जा सकते हैं। नहीं, मैं इसी तालाब में रहना चाहता हूँ। आप चाहे तो जा सकते हो।
बड़े मेंढक ने कहा,
देखो, आप छोटे हो। मेरी बात सुनो, नहीं तो तुम्हें मुश्किल होगी।
छोटे मेंढक ने कहा,
मैं आपकी बात नहीं सुनना चाहता हूँ। मैं अब पानी से बाहर नहीं आऊँगा।
फिर छोटा मेंढक पानी के अंदर गहरा गया। बड़ा मेंढक तालाब से बाहर कूद गया और चला गया।
कुछ दिनों के बाद बहुत गर्मी हो गई। तालाब का पानी पूरा सूखने लगा। छोटा मेंढक तालाब में और नीचे गिर गया। वो अपनी मदद के लिए चिल्ला रहा था।
कोई मेरी मदद करो, मैं ऊपर नहीं चढ़ सकता हूँ और बाहर नहीं आ सकता हूँ।
लेकिन छोटे मेंढक की मदद के लिए कोई नहीं आया। प्यारे बच्चों, देखिए कैसे छोटे मेंढक को एहसास हुआ कि अगर हम अपने बुजुर्गों की बात नहीं मानते हैं तो हमें समस्याओं का सामना करना पड़ता है। कहानी पर अपनी राय हमें बताइए। टिप्पणियों में अपनी बहुमूल्य प्रतिक्रिया।